वंदे मातरम मित्रों, मैं सोनू कुमार पांडे आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप सबके आपके अपने यूट्यूब चैनल sure success पर। आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस देखेंगे और उसका आंसर देखेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में बहुधा पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम में भी संभावना रहती है कि इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सब फैक्चुअल है, फैक्चुअल क्वेश्चन है जिसको अच्छे ढंग से हम लोगों को मेमोराइज करना होगा सो that कि हम लोग एग्जाम में जब पूछे जाए तो स्कोर कर सके। तो चलिए वन बाई वन करके हम क्वेश्चन लेकर चलेंगे। पहला क्वेश्चन है, जेम्स एंड्रयू रैमजे भारत के किस गवर्नर जनरल का वास्तविक नाम था? यानी क्वेश्चन है कि जेम्स एंड्रयू रैमजे भारत के किस गवर्नर जनरल का नाम था, यानी वास्तविक नाम उनका था। वैसे यहाँ पर दूसरे नाम से भी जाने जाते थे, तो याद रखेंगे लॉर्ड डलहौजी। यानी जेम्स एंड्रयूज किसका नाम था? तो लॉर्ड डलहौजी का वास्तविक नाम था। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। दूसरा क्वेश्चन है, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय, वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो याद रखेंगे भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। वैसे एक बात यहाँ पर ध्यान रखने योग्य है, अठारह सौ सत्तावन का जो सिपाही विद्रोह हुआ था उसके बाद आपको पता है कि उस विद्रोह के बाद जो सत्ता था, यानी कंपनी से छीनकर महारानी विक्टोरिया, ब्रिटिश की जो महारानी विक्टोरिया थी उनके हाथों में चला गया था। यानी उन्होंने ये जो आपका वायसराय एक नए पद का गठन किया था, यानी नाम बदल दिया गया था, यानी भारत का गवर्नर जनरल का नाम बदलकर भारत का वायसराय कर दिया गया था। तो प्रथम वायसराय भी लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। तो उस समय इन्हीं का कार्यकाल चल रहा था, यानी अंतिम गवर्नर जनरल यही थे और प्रथम वायसराय यही थे। चलिए तीसरे क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किस वर्ष किया गया था? तो याद रखेंगे उन्नीस सौ अट्ठाईस में किया गया था, ठीक है। ये फिरोज शाह कोटला जो मैदान है दिल्ली में, वहीं पर एक बैठक हुई थी और इसका गठन किया गया था, जिसमें नेतृत्व चंद्रशेखर आजाद ने किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। काकोरी कांड से संबंधित कौन कौन लोग हैं? तो मुख्य रूप से आप याद रखेंगे रामप्रसाद बिस्मिल, चंद्रशेखर आजाद, राजेंद्र लाहिड़ी, अशफाक उल्लाह खां, ये सब लोग उस जो काकोरी षड्यंत्र था उससे संबंधित है। काकोरी षड्यंत्र में यही किया गया था कि सरकारी खजाना जो रेल के माध्यम से जा रहा था, यानी जो क्रांतिकारी गतिविधियों को आगे बढ़ाने के लिए धन की आवश्यकता थी, उसके लिए इन लोगों ने उनको उसको काकोरी नामक एक स्थान पर रोका और वहां से धन को लूटा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये सूर्य सेन का संबंध किससे है? तो ये चटगांव विद्रोह जो हुआ था, चटगांव विद्रोह, उसी से सूर्य सेन का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। खासी एक जनजाति है, यानी खासी एक जनजाति है, ये किन किन क्षेत्रों में है लोग, इन लोगों का मूल निवास किन किन क्षेत्रों में है? तो याद रखिएगा असम, मेघालय तथा बांग्लादेश का कुछ क्षेत्र है, वहां पर एक खासी जनजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो है कि सुगौली की संधि, सुगौली की जो सुगौली की संधि थी किनके बीच हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो भारत में उस समय यहाँ पर सत्ता के रूप में कार्य कर रहा था, यानी कहीं ना कहीं कंट्रोल ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में ही था, तथा नेपाल के बीच हुई थी, ठीक है। और इसमें आप लोगों को एक याद रखना होगा कि दो दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को, यानी ये संधि कब हुई थी? दो दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को हुई थी।
फिर आगे चलते हैं तो एक चिपको वुमेन, यानी क्वेश्चन हो सकता है चिपको वुमेन के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये गौरी देवी हैं, यानी गौरी देवी हैं जिनको चिपको वुमेन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर में पुरुष अनुपस्थित थे तो वृक्षों को बचाने के लिए वृक्ष से चिपक गए थे, इसीलिए इनको चिपको वुमेन का नाम दिया गया, दर्जा दिया गया, काफ़ी प्रसिद्ध है। अब देखिए पूछ सकता है परमार वंश का संस्थापक कौन था, परमार वंश का संस्थापक कौन था, तो ये कनक पॉल थे। परमार वंश का संस्थापक कौन थे, तो कनक पॉल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है जैसे कि प्राचीन वलित पर्वत, यानी प्राचीन वलित पर्वत निम्नलिखित में से कौन है, ऐसे करके क्वेश्चन दे सकता है, या प्राचीन वलित पर्वत निम्नलिखित में से कौन नहीं है। आजकल तो क्वेश्चन ऐसे ही डिजाइन किए जाते हैं, तो यहाँ पर आप पूछे प्राचीन वलित पर्वतों के नाम याद रखेंगे सो that कि आप हाँ या ना में पूछे क्वेश्चन में राइट आंसर चूज कर सके। तो देखिए प्राचीन वलित पर्वत में यूराल पर्वत हो जाएगा, अरावली पर्वत हो जाएगा और अपलेशियन पर्वत हो जाएगा। वैसे नवीन वलित पर्वत में आपका एंडीज पर्वत हो जाएगा और भारत का जो हिमालय पर्वत है वो भी आपका नवीन वलित पर्वत में आ जाएगा। तो इसमें से कुछ भी क्वेश्चन हो तो आप इसको ध्यान रखेंगे तो आपको थोड़ी सी सुविधा होगी क्वेश्चन का ऑप्शन चुनने में। चलिए आगे देखते हैं तो सर्वाधिक तटीय अपरदन किसके द्वारा होता है, तो देखिए समुद्र के द्वारा भी तट बनता है, नदी जब चलती है तो नदी का भी जो तट होता है, यानी यहाँ पर देखना हम लोगों को है, झील वगैरह है तो झील का भी अपना तट होता है, यानी हम लोगों को जानना है कि सर्वाधिक अपरदन नदियों के द्वारा होता है, यानी नदियों का जो धार होता है, पानी होता है उसके द्वारा होता है, या समुद्र के लहरों के द्वारा होता है। यानी इसमें कुछ और भी ऑप्शन आपको दिए रहेंगे, तो ऑलवेज बी रिमेंबर दैट कि सर्वाधिक जो तटीय अपरदन होता है वह लहरों के द्वारा, यानी समुद्रीय लहरों के द्वारा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि वायुमंडल का सबसे निचली परत को क्या कहते हैं। तो देखिए वायुमंडल का सबसे जो निचली परत होता है, निचली परत इन द सेंस कि ये जो आपका धरती है, धरती से ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो पहला layer, second layer, third layer, ऐसे करके फोर्थ फिर फिफ्थ लेयर होता है। यानी वायुमंडल को पांच लेयरों में बांटा गया है, यानी वो मुख्य रूप से होता है क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बाह्य मंडल होता है। तो सबसे जो निचला मंडल होता है वो आपका क्षोभ मंडल होता है। क्षोभ मंडल में सभी मौसमी प्रक्रियाएं जो होती हैं, यानी बादल का गरजना, बिजली का चमकना, आंधी तूफान आना, यानी मौसमी जितनी भी प्रक्रियाएं होती हैं वह सब आपका क्षोभ मंडल में ही होता है। ठीक है, क्षोभ मंडल में ऊपर की तरफ जाएंगे तो एक सौ पैंसठ मीटर पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान में कमी होती है। यह भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, तो इसको आप दिमाग में रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ये आपसे पूछ सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि दोआब के बारे में। तो कुछ दोआब, दोआब का अर्थ होता है दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र होता है उसे दोआब कहते हैं। तो जैसे पूछ सकता है कि बिष्ट जो है, बिष्ट दोआब किन दो नदियों के बीच है, तो याद रखेंगे बिष्ट, याद रखेंगे ब्यास और सतलज नदियों के बीच जो दोआब का क्षेत्र है उसे बिष्ट नाम से जाना जाता है। अब आ जाएगा वारी, यानी वारी दोआब किन दो नदियों के बीच के क्षेत्रों को कहा जाता है, तो आप वारी यानी व्यास और रावी, वारी यानी ब्यास और रावी नदियों के जो बीच का क्षेत्र होता है, यानी दोआब यानी दो नदियों के बीच के क्षेत्र को दोआब कहते हैं। जैसे पंजाब है, पांच नदियों के बीच का क्षेत्र हो जाता है, इसीलिए उसे पंजाब कहा जाता है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में हम लोग रखेंगे। रचना, ठीक है, तो रचना जो है रावी तथा चेनाब, रचना जो है रावी तथा चेनाब नदियों के बीच का क्षेत्र है। चार्ज चिनाब तथा झेलम नदियों के बीच का क्षेत्र है, यानी ये दोआब है। आप इसको याद रखेंगे, बहुत बार पूछ सकता है कि मिलान करे, सुमेलित करे, अदरवाइज डायरेक्ट भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है।
अब देखिए जैसे कि कुछ उद्गम क्षेत्र हैं नदी वगैरह, ठीक है, कहाँ से, तो देखिए पूछ सकता है कावेरी नदी का उद्गम स्थल बताएं, तो ब्रह्मगिरी पहाड़ी, यानी कावेरी नदी कहाँ से, तो ब्रह्मगिरी पहाड़ी से इसका उद्गम हुआ है। झेलम नदी तो वेरीनाग सोता, यानी झेलम नदी का उद्गम स्थल क्या है, वेरीनाग सोता, ठीक है। कृष्णा नदी, कृष्णा नदी का उद्गम स्रोत महाबलेश्वर, ठीक है, ओके, इसको याद रखेंगे। अब देखिए पूछ सकता है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी, तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी जो होगी वो गोदावरी नदी है, जिसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। यानी प्रायद्वीपीय जो भारत है, यानी भारत का वह प्रायद्वीपीय जो क्षेत्र है उसमें सबसे जो लंबी नदी है वो गोदावरी है, जिसकी लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। आगे चले तो एक क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार वाला राज्य, यानी भारत में सर्वाधिक सिंचाई विस्तार वाला राज्य कौन सा है, तो याद रखेंगे पंजाब है, ठीक है, वहाँ पर सिंचाई की सुविधा बहुत ही अच्छी खासी है। आपसे एक पूछ सकता है भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो होता है जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जाती है, यानी भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो है जो दूरसंचार के लिए आपका उपयोग में लाई जाती है, तो ये इनसैट है, उसका क्या नाम है, इनसैट, ठीक है। अब आप देख सकते हैं एक दक्षिण गंगोत्री शब्द है, दक्षिण गंगोत्री ये क्या है, तो आप याद रखेंगे अंटार्कटिका में भारत का प्रथम अनुसंधान केंद्र है, यानी अंटार्कटिका में भारत का प्रथम अनुसंधान केंद्र था, उसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जानते हैं। यह उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना किया गया था, जो वर्तमान में एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। आगे पूछा जा सकता है तमिलनाडु का समुद्र तट क्या कहलाता है, यानी तमिलनाडु का जो समुद्र तट है उसे किस नाम से जाना जाता है, तो याद रखेंगे कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है, कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है। पूछा जा सकता है भारत नांगल परियोजना जो है, भारत नांगल नांगल परियोजना है यह किन नदियों के बीच है, तो ठीक है, तो पंजाब में किन नदियों पर है, यानी पंजाब में सतलज नदी पर यह परियोजना जो भाखड़ा नांगल परियोजना है, सतलज नदी जो पंजाब में है वहाँ पर यह भाखड़ा नांगल परियोजना बनाया गया है, ठीक है। तो भाखड़ा नांगल परियोजना में पानी किन किन राज्यों को मिलता है, तो याद रखेंगे पंजाब को, हरियाणा को, ठीक है, दिल्ली है, राजस्थान, इन सबको उससे फायदे होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्त किया जाता है, यानी भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा राज्यपाल मुख्यमंत्री को नियुक्त करता है, इस बात को आपको बताना है। तो याद रखेंगे अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत, यानी जो भारत के संविधान के अनुसार राज्यपाल जो मुख्यमंत्री को नियुक्त करता है वो अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में ये शक्ति इनको दी हुई है। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासकीय अकादमी कहाँ स्थित है, तो मसूरी में स्थित है। लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासकीय अकादमी कहाँ स्थित है, यानी जहाँ पर आईएएस वगैरह लोगों की ट्रेनिंग होती है, तो मसूरी में स्थित है। भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद, अगला क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति की प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण से संबंधित है, तो याद रखिएगा अनुच्छेद इक्कीस जो है किसी भी व्यक्ति के प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता को संरक्षित करता है।
आगे है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया था? यानी संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया था? तो याद रखेंगे 338 क के द्वारा, 338 क के द्वारा। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रजातांत्रिकरण की मांग का संबंध मुख्यतः किससे है? तो याद रखेंगे सुरक्षा परिषद से है। आगे बहुत से ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज लेकर मैं आप सबों के सामने उपस्थित होते रहूंगा। वीडियोस को देखिए, इसको नोट आउट कर लीजिए, कहीं भी लिख लीजिए कॉपी में, सो that कि आप बार बार रिवाइज कर सके। Thanks for.